हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनय, आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर्स के अंदर हमने rms value को पढ़ा, एवरेज वैल्यू पढ़ा, instantaneous value क्या होती है सिग्नल की और peak value क्या होती है, और कुछ आपने फैक्टर्स देखे, फॉर्म फैक्टर, पीक फैक्टर और रिपल फैक्टर, ये आपके क्या-क्या होते हैं। अब इस लेक्चर के अंदर हम उसी से रिलेटेड आपके कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहां पे आपका सबसे पहला न्यूमेरिकल गिवन है कि the effective value of a voltage, एक वोल्टेज है उसकी इफेक्टिव वैल्यू बतानी है। इफेक्टिव वैल्यू का मतलब आपका होता है rms value. तो इफेक्टिव वैल्यू का मतलब क्या होगा आपका, इफेक्टिव वैल्यू मींस इट, इसका मतलब आपका हुआ rms value आपको बतानी है, ठीक है। और किसकी बतानी है, वोल्टेज सिग्नल आपको दिया हुआ है ये वाला, ठीक है। अब देखो यहां पे ये वाला आपका डीसी कंपोनेंट है, ये दोनों आपके कौन से कंपोनेंट है, अल्टरनेटिंग सिग्नल के कंपोनेंट हैं। अब इसकी rms value कैसे निकालते हैं, तो उसके लिए देखिए, अगर मान लीजिए आपके पास में कोई भी सिग्नल है, ये सिग्नल चाहे आपका वोल्टेज के अंदर हो या फिर आपका करंट के अंदर हो, और ये सिग्नल आपको ऐसे गिवन है, ए सिग्नल है आपका, this is equal to A naught. A naught आपका कौन सा component, DC component, plus A one sine omega t plus A three sine three omega t and so on. तो इसकी जो rms value होती है, या फिर हम इसको बोले इफेक्टिव वैल्यू क्या होगी, वो आपकी कैसे बताते हैं, A RMS, this is equal to under root, ठीक है, दिस इज ए नॉट का स्क्वायर। पहले आपका सबसे पहले जो डीसी सिग्नल होता है उसका डायरेक्ट हम स्क्वायर कर देते हैं। ये आपकी कौन सी वैल्यू होती है सिग्नल की, peak value. ए वन आपकी क्या है, इस सिग्नल की आपकी क्या रहेगी, peak value रहेगी पूरे सिग्नल की आपकी। तो ये आपका ए वन हुआ, फिर आपका नेक्स्ट क्या हो गया ए थ्री, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू ए थ्री है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू ए वन है। तो यहां पे हम इसको कैसे लिखेंगे, maximum value divided by root two और इस पूरे का स्क्वायर, प्लस नेक्स्ट आपका क्या होगा, A three divided by root two और इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर एंड सो ऑन। तो इस सिग्नल की इस तरीके से हम क्या निकालते हैं, आपकी rms value निकालते हैं। अब इसकी rms value कैसे निकालेंगे, V RMS, V RMS this is equal to यहां पे हंड्रेड का स्क्वायर, अंडर रूट करेंगे पहले, यहां पे आपका हंड्रेड का स्क्वायर प्लस नेक्स्ट आपका क्या है ट्वेंटी फाइव, इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी फाइव, तो twenty five divided by root two और इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर, प्लस नेक्स्ट आपका क्या है टेन आपका, तो इसकी कैसे निकालेंगे, ten divided by root two और इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर। बस यहां पे आपके तीन ही कंपोनेंट गिवन है, तीनों कंपोनेंट आपने लिखे। तो देखो अब यहां से इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, this is also equal to hundred का स्क्वायर यानी कि टेन थाउजेंड, ठीक है। इसका मतलब आपका हो गया ten thousand plus twenty five by root two. तो यहां से वन बाई टू को हम कॉमन ले लें और अंदर इन दोनों को लिख दें, क्योंकि यहां पे भी अब वन बाई टू आएगा और यहां से भी आपका क्या आएगा one by two root two का स्क्वायर। तो दोनों से आपने कॉमन ले लिया है ये, और यहां पे ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर छह सौ पच्चीस प्लस टेन का स्क्वायर हंड्रेड, ठीक है। ये आपका कंप्लीट आपका हो गया। अब यहां से इसकी वैल्यू हम निकालते हैं, तो देखो जरा ऑप्शन के हिसाब से चलते हैं, आपको इतना निकालने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन के हिसाब से देखो भाई हंड्रेड वोल्ट तो आपको सिर्फ इतना ही गिवन है, हंड्रेड वोल्ट तो जब इतना होगा तब सिर्फ आपका इतना आपका क्या आ जाएगा टेन थाउजेंड का अगर हम अंडर रूट लेंगे तब आपका हंड्रेड आएगा। तो पहला ऑप्शन तो डेफिनेटली आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया है। फिर आपका आते हैं सी ऑप्शन के ऊपर। सी ऑप्शन के अंदर आपका क्या है वन वन जीरो, और वन वन जीरो का जो स्क्वायर करेंगे तो वन वन जीरो का जो स्क्वायर होगा ये आपका हो जाएगा इलेवन का स्क्वायर होता है वन टू वन जीरो जीरो, और वन थर्टी फाइव का तो इससे भी ज्यादा होगा। तो यहां से हमें क्या देखना है, अब इसका मतलब ये आपका ऑप्शन बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि इन दोनों के बीच में कहीं रहेगा। तो वो देखिए कैसे, टेन थाउजेंड प्लस छह सौ पच्चीस प्लस सौ आपका कितना हो गया सात सौ पच्चीस, और सात सौ पच्चीस बटे दो यानी डिवाइडेड बाई टू, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू का मतलब आपका कितना हो गया, यहां से समथिंग आपका आएगा थ्री, थ्री हंड्रेड और ट्वेल्व पॉइंट फाइव, इसका कितना हो जाएगा, सॉरी ये आपका three hundred twelve point five नहीं, थ्री सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आपका आएगा, थ्री सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। तो यहां से टेन थाउजेंड प्लस थ्री सिक्सटी टू पॉइंट फाइव कितना आपका होगा, ये आपका देगा one zero one point eight volt, क्योंकि आपका वन टू वन डबल जीरो यहां तक तो पहुंचा नहीं, तो इन दोनों के बीच में आपका क्या है, बी ऑप्शन गिवन है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, this is equal to one zero one point eight volt, ठीक है। आपको यहां पे निकालने की आवश्यकता नहीं है, आप अंदाजे से बता सकते हैं कि इसका आंसर इतना होगा। अब देखते हैं आपका नीचे वाला क्वेश्चन। तो यहां से तो डायरेक्ट आपको गिवन है कि यहां पे आपको rms value निकालनी है, यानी कि इफेक्टिव वैल्यू ही बतानी है आपको सिग्नल की। और सिग्नल आपका क्या गिवन है, I it is equal to fifty sine this plus this, ठीक है। इस बार आपका डीसी कंपोनेंट गायब है यहां से, तो जब डीसी कंपोनेंट आपका गायब होगा इस केस में, तो यहां पे आपका कैसे लिखेंगे इसको, देखो यहां से करंट की जो rms value आपकी आएगी दिस इज इक्वल टू सीधा, अगर आपका डीसी कंपोनेंट गायब है तो डीसी कंपोनेंट को गायब कर दो, सिर्फ ये बचेगा आपका। तो इस तरीके का जो अगर आपका सिग्नल आता है तो उसको हम कैसे करेंगे, फिफ्टी डिवाइडेड बाई रूट टू का स्क्वायर प्लस नेक्स्ट आपका क्या है थर्टी डिवाइडेड बाई रूट टू का स्क्वायर, ठीक है। सिर्फ आपको यहां पे peak value लेनी है। ये आपका सिग्नल के अंदर इसको क्या बोलते हैं माइनस ट्वेंटी डिग्री, इसको क्या बोलते हैं आपका माइनस टेन डिग्री, ये है सिर्फ आपका फेज डिफरेंस। तो हमें फेज डिफरेंस निकाल जब हम rms value निकालते हैं तो हमें फेज डिफरेंस से कोई लेना देना नहीं होता, सिर्फ आपकी कौन सी वैल्यू देखते हैं हम, peak value आपकी देखते हैं। तो 50 डिवाइडेड बाई रूट टू का square plus 30 divided by root two का square, this is equal to कितना हो जाएगा, वन बाई टू को हम कॉमन लेंगे और फिफ्टी का स्क्वायर टू फाइव डबल जीरो, पच्चीस सौ और थर्टी का स्क्वायर नाइन हंड्रेड, ठीक है। और यहां से जब हम इसको सोल्व करेंगे तो 25 प्लस नाइन हंड्रेड आपका हो जाएगा थ्री फोर डबल जीरो, और, अ, थ्री फोर डबल जीरो का हाफ आपका अंडर रूट one seven double zero volt. अब देखो वन सेवन डबल जीरो, क्योंकि हमें पता है भाई 40 का जो स्क्वायर होता है ये आपका क्या कितना होता है, 1600 होता है, और 50 का जो स्क्वायर होता है वो 2500 होता है आपका। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं आपका किसकी, 41 के स्क्वायर की। तो कैसे करेंगे, देखो 41, 41 का स्क्वायर आपका किसके बराबर होता है, कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो देखो 41 आपका क्या है, सिर्फ 41, 41 को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, 50 माइनस नाइन, ठीक है। तो यहां से 50 का स्क्वायर, यहां से 50 का स्क्वायर नहीं करना, हमें क्या करना है, 4 का स्क्वायर करना है। किसका स्क्वायर करना है, नाइन, ओ सॉरी, फोर का स्क्वायर। 4 का स्क्वायर कितना होता है, 16, तो यहां से इसको लिखेंगे 16। और ये क्या है आपका 9 का स्क्वायर, तो 9 का स्क्वायर आपका कितना होता है, 81, तो इसका स्क्वायर आपका हो जाएगा 81। फिर आपका नेक्स्ट आते हैं 42 के स्क्वायर पे, 42 का स्क्वायर आपका कितना होगा, 40 का, अब देखो 16 के बाद में आपका नेक्स्ट टर्म क्या आती है, 17। अब ये आपका कितना कम है 50 से, 8 कम है, यानी कि आपका क्या हो जाएगा, 8 का स्क्वायर कितना होता है 64, तो यहां पे हम इसको लिखेंगे 64। फिर उसके बाद में 43 का स्क्वायर, 43 का स्क्वायर, यहां से अब 16 17, फिर आपका लिखेंगे 18। अब ये आपका कितना कम है, 7 कम है, और 7 का स्क्वायर कितना होता है 49, तो यहां पे हम लिख देंगे इसको 49। आप इसको चेक भी कर सकते हो, स्क्वायर ऐसे ही आते हैं आपके। यहां से नेक्स्ट आपका 44 का स्क्वायर, 44 का स्क्वायर आपका कितना होता है, 18 के बाद में आपका नेक्स्ट टर्म आएगी 19, और 4 का सॉरी ये कितना कम है आपका, 6 कम है आपका 50 से, तो 6 का स्क्वायर 6 कम है तो 6 का 6 का स्क्वायर कितना 36, तो यहां से हम लिखेंगे इसको 36। फिर उसके बाद में आपका लिखते हैं 45 का स्क्वायर, और 45 का स्क्वायर कैसे लिखेंगे, 19 के बाद में आपका क्या आएगा 20, तो इसको लिखेंगे 20, और ये आपका 50 से कितना कम है, 5 कम है, तो 5 का स्क्वायर कितना होता है 25, तो ये इसको लिखेंगे 20, ये आपका 20 है भाई, ये 20 आपका, दिस इज 20 एंड 25। तो इस तरीके से आपका क्या करेंगे, इसका स्क्वायर कर लेंगे। तो यहां से अब देखो यहां पे आपका क्या under root seven one seven double zero volt आपका आंसर आया। तो ये आपका किस किस के बीच में है, 40 और 41 के, सॉरी 41 और 40, टू के बीच में है, इन दोनों के बीच में है, तो इसका मतलब इसका जो अंडर रूट आएगा ये आपका कहीं ना कहीं 41 पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है, 41 पॉइंट समथिंग। देखो ऑप्शन में है, ये रहा आपका ऑप्शन में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपकी एक वेवफॉर्म गिवन है और आपसे पूछा गया है कि आपको बताना है इसकी rms value क्या होगी। तो देखो इसकी rms value कैसे निकालते हैं। यहां पे फिलहाल आपको जो वेवफॉर्म नजर आ रही है, इस वेवफॉर्म के दो पार्ट्स हैं। देखो पहले तो यहां से लेके यहां तक आपको गिवन है, ये आपका क्या है, टाइम पीरियड है, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, टाइम पीरियड। टाइम पीरियड क्यों है ये, क्योंकि इसके बाद में ये वेवफॉर्म अपने आप को क्या करना शुरू कर देती है, रिपीट करना शुरू कर देती है, तो इसीलिए सिर्फ हमें यहां तक की ही कंसीडर करनी है। अब देखो टी बाई टू पे आपकी वेवफॉर्म का स्लोप इस टाइप से है, यानी कि ये आपका क्या हो रहा है, कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है यहां तक। फिर उसके बाद में टी बाई टू से और टी के बीच में आपकी वैल्यू कांस्टेंट हो जाती है, किसकी, करंट की। करंट है आपका ये गिवन, ऊपर सिक्स एम्पियर, नीचे कितना गिवन है, माइनस का सिक्स एम्पियर आपको गिवन है। तो कैसे निकालेंगे, देखो जरा यहां पे भाई करंट को हम लिखेंगे, करंट आपका दो पार्ट्स में डिवाइड है। कैसे, एक तो है आपका जीरो से लेके, जब जीरो से आपका टाइम ज्यादा है, जीरो से टाइम आपका है कहां तक, टी बाई टू तक, ठीक है, यहां तक। और दूसरा आपका क्या है, एक वैल्यू आपकी यहां पे, दूसरी वैल्यू है जब आपका time period T by two है और यहां से आपका कहां तक है, आपका टाइम टी तक। तो दो आपकी करंट की डिफरेंट वैल्यूज हैं, यानी कि डिफरेंट आप पे क्या है, स्लोप गिवन है। तो देखो यहां पे आपका क्या है, ये आपका इंक्रीजिंग स्लोप हुआ, यानी कि ये आपका क्या होगा, equation of a line, line की इक्वेशन। तो लाइन की इक्वेशन क्या होती है, y it is equal to m x plus c. ये मोस्टली आपके Numericals के अंदर ये कंसेप्ट आपका यूज होगा, तो इसीलिए इसको याद रखिए, y it is equal to m x plus c. इसका मतलब आपका क्या हुआ, देखो अगर मान लीजिए आपकी जो लाइन है, कोई भी लाइन है आपकी, वो अगर आपकी जीरो से स्टार्ट करती है, जीरो को हम बोलते हैं ओरिजिन से स्टार्ट करती है, तो ओरिजिन से स्टार्ट करेगी तो इसका मतलब c इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, जीरो। तब आपका c क्या होगा, जीरो होता है, ठीक है। और अगर आपकी लाइन, आपकी लाइन स्टार्ट करती है भाई मान लीजिए यहां से, इस पॉइंट से आपकी लाइन ने स्टार्ट किया, तो यहां पे आपकी, इसको बोलते हैं वाई एक्सिस और इसको बोलते हैं एक्स एक्सिस। तो वाई की जो आपकी यहां पे स्टार्टिंग में वैल्यू होगी वही वैल्यू आपकी सी बोलते हैं, उसी वैल्यू को आपका क्या बोलते हैं यहाँ पे, सी आपका बोलेंगे, ठीक है। तो सी आपका निकालते हैं ऐसे। अब देखो एम आपका क्या होता है, एम को बोलते हैं हम slope of a line. Slope line का क्या होता है, ये स्लोप होता है। और इसको हम कैसे निकालते हैं, m it is equal to Y two minus y one divided by x two minus x one. इस तरीके से हम इसका क्या निकाल लेते हैं, स्लोप निकाल लेते हैं। This is also equal to, इसको बोलते हैं change in y by change in x, ठीक है, या फिर हम इसको बोलते हैं differentiation of y with respect to x. ये सब आपका क्या होता है, स्लोप होता है, ठीक है। अब देखो, अब इसका हम स्लोप कैसे निकालेंगे इस लाइन का, तो ये लाइन आपकी कहां से स्टार्ट करती है, यहां पे आपका क्या है, वैल्यू जीरो है आपकी, और आपकी यहां तक वैल्यू कितनी हो जाती है इसकी, सिक्स हो जाती है। तो इसका जो स्लोप होगा, इसका स्लोप इसका स्लोप हम कैसे निकालेंगे, m it is equal to, ये आपकी कौन सी एक्सिस है, y एक्सिस, जो जहां पे आपका क्या रिप्रेजेंट किया गया, I T आपका रिप्रेजेंट किया गया है, इसको आपका बोलते हैं कौन सी एक्सिस है, y है, और t जो आपका है इसको बोलते हैं आपका कौन सा एक्सिस है, ये x है आपका। तो इसको कैसे निकालेंगे, देखो y2 माइनस वाई वन, यानी कि जो बाद में वैल्यू है इस वैल्यू को आपका बोलेंगे कौन सी वैल्यू, y2, और जो स्टार्टिंग में वैल्यू इसको बोलेंगे y1। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, माइनस का सिक्स माइनस जीरो डिवाइडेड बाई, ये तो आपकी होगी y2, y2 आपकी कौन सी वैल्यू, ये वाली वैल्यू जो लास्ट तक में आपकी होती है उसको बोलते हैं y2। तो इसको बोलेंगे माइनस का सिक्स, और जहां से स्टार्ट किया यानी कि जो इनिशियल पोजीशन पे आपकी वैल्यू थी उसको बोलते हैं आपका क्या, y1। तो यहां से माइनस सिक्स माइनस जीरो, अब यहां पे टी बाई टू, तो यहां पे देखो इसको बोलेंगे एक्स वन वैल्यू, और यहां तक जहां तक आपको इसका स्लोप देखना है उसको बोलते हैं आपकी कौन सी वैल्यू है, एक्स टू वैल्यू है आपकी। तो ये आपकी एक्स टू वैल्यू कितनी है, टी बाई टू, ठीक, ठीक है, टी बाई टू माइनस का जीरो। तो यहां से आपका कितना हो जाएगा, ये टू आपका ऊपर जाएगा, माइनस का ट्वेल्व बाई टी, ये आपका क्या हो गया, इसका स्लोप हो गया है। अब y it is equal to m x plus c होता है, तो c सिर्फ हम तब देखते हैं अगर आपकी लाइन ओरिजिन की बजाय कहीं और किसी और पॉइंट से स्टार्ट करती है। तो यहां पे आपकी जो लाइन है ये कहां से स्टार्ट कर रही है, ये आपकी ओरिजिन से स्टार्ट कर रही है, और इस वजह से हम इसको कैसे लिखेंगे, आपका सिर्फ आपका लिखेंगे y it is equal to m into x, क्योंकि c की वैल्यू क्या है, जीरो है। अब m आपने निकाल लिया, m की वैल्यू कितनी है, माइनस ट्वेल्व बाई टी, ठीक है, ट्वेल्व बाई कैपिटल टी जो यहां पे आपका गिवन है, और x की जगह यहां पे आपका क्या है, x की जगह आपका है टाइम t, तो इसको साथ में लिख देंगे टाइम t। तो ये आपका हो गया पहली करंट की आपकी इक्वेशन इस पॉइंट से इस पॉइंट तक। अब इसके बाद में जब टाइम आपका t बाई टू से और t तक है तब आपकी करंट की वैल्यू फिक्स है। देखो यहां पे कितनी वैल्यू आपकी सिक्स एम्पियर गिवन है, तो यहां पे सीधा आपका लिखेंगे कितना एम्पियर है आपका करंट, सिक्स एम्पियर है। तो इस तरीके से करंट की आपकी दो अलग-अलग पार्ट्स में आपने इसको क्या कर लिया है, ब्रेक कर लिया सिग्नल को अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन। अब हमें यहां से क्या निकालना है, इसकी rms value निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, देखो इसकी rms value जरा, I R M S, I R M S this is equal to under root ठीक है, वैसे ही निकालेंगे जैसे हम पहले निकालते हैं। पूरी वेवफॉर्म का टाइम पीरियड कितना है आपका, पूरी वेवफॉर्म का टाइम पीरियड है वन बाई टी, ये आपका है one by T, time period T आपका गिवन है तो वन बाई टी आपका यहां पे लिखेंगे। अब इसके बाद में यहां से आपका क्या आएगा, इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू टी, ठीक है। अब जीरो टू टी होता है और फिर साथ में आपका होता है सिग्नल, लेकिन यहां पे क्योंकि आपकी करंट की जो वैल्यू है वो अलग-अलग है, आपकी इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर अलग वैल्यू है, इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर आपकी अलग वैल्यू है, तो इसी तरीके से आपकी किसको ब्रेक करेंगे हम, इसकी लिमिट को ब्रेक कर लेंगे। कैसे, जीरो से लेके टी बाई टू तक आपका जो सिग्नल है वो आपका क्या है, minus twelve by T into T, ठीक है, और साथ में आपका क्या हो जाएगा dt, और इसका हो जाएगा स्क्वायर। ये आपका पहला हुआ। अब इसके बाद में क्योंकि आपका क्या होता है, जो आपका सिग्नल होता है उसका हम क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं, रूट मीन का स्क्वायर, साथ में आपका क्या रहेगा, प्लस। अब इसके बाद में फिर से आपका जीरो से, अब यहां जीरो से नहीं लिखेंगे, अब आपका कहां से लिखेंगे, टी बाई टू से टी तक, सिग्नल को लिखेंगे टी बाई टू से और टी तक। और यहां पे आपकी वैल्यू क्या है भाई, इसको थोड़ा नीचे करते हैं, इसकी वैल्यू आपकी कितनी है, यहां पे आपकी वैल्यू गिवन है सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर और साथ में आपका क्या हो जाएगा dt, ठीक है, सॉरी जीरो टाइम टी है आपका कैपिटल टी यहाँ पे। तो ये आपका हो जाएगा आपका rms value निकालने का तरीका। तो यहाँ पे पहले हम आपका इस ब्रैकेट को सोल्व करेंगे, बाद में इसको लिखेंगे। तो यहां से आपका क्या आएगा, देखो वन बाई टी, यहाँ पे आपका वन बाई टी, ये तो आपका टाइम पीरियड हो गया। अब इसके बाद में आपका क्या है, देखो यहां से इंटीग्रेशन, ठीक है, और ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस का स्क्वायर कितना होता है, प्लस हो जाएगा। ट्वेल्व का स्क्वायर आपका कितना होगा, वन फोर्टी फोर, टी का square divided by capital T का स्क्वायर, यहां से आपका ये आएगा, इंटू आपका क्या हो जाएगा डी टी, प्लस इसको हम जब सोल्व करेंगे और यहां पे टाइम लिमिट है zero to T by T, T by two, और यहां से जब हम इसको सोल्व करेंगे सिक्स का स्क्वायर कितना होगा थर्टी सिक्स, और यहां से भैया आपका क्या बचेगा T by two two time T, और साथ में आपका क्या बचा डी टी, सिर्फ इतना ही आपका बचेगा। अब इसके बाद में आपका देखो जब हम इसको सोल्व करेंगे तो आपका क्या आएगा इंटीग्रेशन को, तो वन बाई टी और वन फोर्टी फोर आपका, क्योंकि वन फोर्टी फोर आपका क्या है यहाँ पे कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट को बाहर लेंगे, वन फोर्टी फोर डिवाइडेड बाई, अब देखो टी का डिफरेंशिएशन होना विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है, टी स्क्वायर भी आपका यहाँ पे फिलहाल क्या है कांस्टेंट है, तो इसको भी बाहर लेते हैं आपका टी स्क्वायर को, ठीक है, अंदर आपका 144 डिवाइडेड बाई टी स्क्वायर बचा, और टी का जो इंटीग्रेशन है टी स्क्वायर, टी स्क्वायर का आपका कितना हो जाएगा, टी स्क्वायर यहां पे है और एक यहां से आएगा आपका, तो यहां पे आपका हो जाएगा टी का क्यूब, ठीक है, और जो भी आपका पावर में होता है उसको हम कहां पे लेके आते हैं, डिवाइडर में लेके आते हैं, तो ये आपका बचा अब zero to T by two, ये आपका यहां से आ गया, ठीक है। अब इसके बाद में ये आपका हो गया पहला, अब इसके बाद में इसका आपका कितना होगा प्लस थर्टी सिक्स, और यहां पे आपका dt का देखो डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन दोनों एक दूसरे को क्या कर देते हैं, कैंसिल आउट कर देते हैं। तो सिर्फ आपका क्या बचेगा, t बचेगा यहाँ पे। तो यहां से आपका इसको लिखेंगे हम t, और यहां पे आपका क्या है t बाई टू, और ऊपर आपका कितना है t, ठीक है। ये आपका हुआ यहां से। अब देखो इसके बाद में यहां से इसको जब हम सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, तो इसका इंटीग्रेट, इसका पूरे का under root one upon T, और यहां से भाई देखो आपका कितना आया 144 divided by T square. T का cube T by T by two put करेंगे, इसके अंदर आपका माइनस का जीरो करेंगे तो, तो जीरो ही रहेगा जब जीरो वैल्यू पुट करेंगे। पहले हम ऊपर वाला पुट करते हैं, बाद में आपका नीचे वाला पुट करते हैं। यानी कि हम क्या करते हैं, अगर आपका कोई भी वैल्यू है इंटीग्रेशन के बाद में, जैसे टी है, यहाँ पे बी है और यहाँ पे ए है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, बी माइनस ए। पहले हम बी टी की जगह पुट करेंगे, फिर आपका ए पुट करते हैं। तो इस तरीके से जब हम टी बाई टू आपका पुट करेंगे तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, टी क्यूब, क्या हो जाएगा आपका टी क्यूब, और क्यूब है आपका तो टू का क्यूब कितना होगा, टी बाई टू जाएगा, तो टू का क्यूब आपका हो जाएगा एट, और साथ में आपका कितना है इंटू थ्री, ठीक है। ये आपका हो गया यहां से। अब इसके बाद में साथ में आपका क्या है प्लस थर्टी सिक्स, और यहां पे आपका क्या आ जाएगा T minus T by two, ठीक है। पहले आपका ऊपर वाला फिर आपका नीचे वाला, तो ये आपका पुट करेंगे। यहां पे आपका जीरो है इसलिए हमने इसको दूसरे को कंसीडर ही नहीं किया। अब देखो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो आपका क्या आएगा, दिस इज इक्वल टू, यहां से आपका एट है, आपका एट आपका कैंसिल हो जाएगा आ, किसके साथ में, 144 के साथ में। कितने पे कैंसिल आउट होगा वो आपका इंपॉर्टेंट है। तो यहां पे ये आपका कैंसिल आउट होगा भाई 36 पे, ठीक है, सॉरी आ, ये आपका, हाँ ये आपका टू आएगा यहाँ पे, फोर टू ज़ा एट, और यहां से आपका आएगा कितना, आ, फोर पे आपका कैंसिल करेंगे तब की बात है, तो फोर के मल्टीप्लायर में आपका कितना आता है थर्टी सिक्स। अब टू से आपका फिर कैंसिल हो गया, एटीन बचा आपका, एटीन डिवाइडेड बाई थ्री, और टी क्यूब है आपका, टी क्यूब से ये कैंसिल आउट, यहां पे आपका टी बचेगा बस खाली, तो यहां से आपका बचा eighteen, this is equal to under root one by T, अंदर आपका कितना बचा यहां पे एटीन बचा और साथ में आपका बच गया है टी, बाकी आपका कैंसिल आउट हो गया डिवाइडेड बाई थ्री, तो थ्री से भी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स आएगा आपका, प्लस आपका कितना बचेगा thirty six into T by two, दोनों का डिफरेंस आपका कितना आएगा टी बाई टू, तो यहां से आपका कितना बचेगा thirty six into T by two, यानी कि एटीन टी, ये आपका बच जाएगा, ठीक है, एटीन टी, और ये आपका पूरे के साथ में है वन बाई टी, तो एटीन टी प्लस सिक्स टी, तो ये आपका होगा कितना under root twenty four T by T, ठीक है, अंडर रूट ट्वेंटी फोर आपका बचेगा आंसर। अब अंडर रूट ट्वेंटी फोर को हम कैसे लिख सकते हैं, सिक्स इंटू फोर करके लिख सकते हैं, तो इसको हम लिखेंगे two under root six ampere, क्योंकि फोर का आपका अंडर रूट कितना हो जाएगा टू, और सिक्स को यहीं पे रखने देंगे, तो इस हिसाब से आपका जो आंसर बनता है वो आपका आंसर बनेगा कौन सा, डी। तो ये था आपका क्वेश्चन। अब बढ़ते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में आपका दे रहा है एक वोल्टेज है आपका और वो वेवफॉर्म आपकी रिप्रेजेंट की गई है एक कोसाइन सिग्नल से। तो पहले तो आपका कोसाइन सिग्नल को बनाते हैं कि कोसाइन सिग्नल आपका कैसे होता है, ठीक है। तो ये कोसाइन सिग्नल आपका रिप्रेजेंटेशन करेंगे अब हम। ये आपका मान लीजिए v है आपका, this is equal to V M cos theta. इसका मतलब वी एम आपकी क्या है, मैक्सिमम वैल्यू है। और ये सिग्नल आपका कहां से स्टार्ट होगा भाई, यहां से ऐसे स्टार्ट करेंगे इसको, ठीक है। नीचे से आपका मान लीजिए ये वैल्यू है, तो यहां से आपका इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा, ये सिग्नल हो जाएगा, ठीक है। इस सिग्नल को हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। ये आपका हो गया भाई कौन सा सिग्नल आपका, कोस सिग्नल। और यहाँ पे आपका क्या है, दिस इज थीटा, और ये आपका क्या है, वोल्टेज है। मैक्सिमम वैल्यू आपकी वीएम और माइनस वीएम, ठीक है। वीएम भी आपकी मैक्सिमम होती है, माइनस वीएम भी हम क्या बोलते हैं, मैक्सिमम वैल्यू बोलते हैं। तो यहां से आपका देखो भाई, ये आपका क्या होगा, दिस इज जीरो डिग्री। इसमें दे रहा है कि आपका जो टाइम पीरियड है वो आपका कितना है, टू पाई है। तो यहां पे आपका हो जाएगा पाई बाई टू, यहां पे आपका कितना पाई, और यहां पे थ्री पाई बाई टू, ठीक है। ये आपका हो जाएगा क्या, इसका सिग्नल आपका। अब इसकी जो निकालनी है वो आपको क्या निकालनी है, एक तो आपको एवरेज वैल्यू कि इस सिग्नल की आपकी एवरेज वैल्यू क्या होगी, और इसकी निकालनी आपको rms value क्या होगी। तो एवरेज वैल्यू वैसे तो आपका इस सिग्नल की क्या रहेगी भाई, जीरो रहेगी, ठीक है, परफेक्ट एवरेज वैल्यू। अब इसकी एवरेज वैल्यू कैसे निकालेंगे वो जरा देखिए। तो पहले आपका निकालते हैं भाई क्या, इसकी एवरेज वैल्यू, ठीक है, एवरेज वैल्यू। तो एवरेज वैल्यू निकालने के लिए मैंने आपको बताया था कि अल्टरनेटिंग सिग्नल जब भी होगा तो या तो हम पॉजिटिव हाफ लेते हैं या फिर आपका नेगेटिव हाफ लेके इसको कर सकते हैं। अब पॉजिटिव हाफ के अंदर, इसके अंदर आपका इतना स्लोप है, फिर आपका यहां पे है, यानी कि बीच में आपको दो अलग-अलग लिमिट रख के करना पड़ेगा। इसीलिए हम इसका नेगेटिव हाफ लेके करते हैं पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई टू। तो देखो जब हम इसको लेंगे भाई आपका कितना, फ्रॉम एवरेज वैल्यू, यानी कि V average this is equal to किसकी एवरेज वैल्यू, इसकी एवरेज वैल्यू। तो यहां से आपका टोटल टाइम पीरियड कितना हो जाएगा, पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू, इन दोनों का आपका डिफरेंस कितना है, three pi by two minus pi by two, this is equal to आपका कितना हो जाएगा, टू पाई बाई टू, यानी कि आपका कितना आ जाएगा पाई। तो दोनों का आपका डिफरेंस कितना है, पाई। तो यहां से आपका टाइम पीरियड लेते हैं, सिर्फ आपका कितना पाई तक का ही टाइम पीरियड लेंगे, या फिर हम इसको लिख सकते हैं वन अपॉन पाई कहां से कहां तक का है आपका, from pi by two to three pi by two. और सिग्नल आपका क्या है, वी एम कोस थीटा, ठीक है, और इनटू आपका क्या है, डी थीटा। तो वी एम आपका यहाँ पे कांस्टेंट है, इसको बाहर लेंगे तो ये आपका क्या आएगा, V M divided by pi. अब यहां से कोस थीटा का आपका कितना हो जाता है, माइनस का sine theta, sorry plus sine theta.
कोस थीटा का आपका कितना हो जाएगा, प्लस साइन थीटा, और साइन थीटा का आपका कितना होता है, माइनस का कोस थीटा। तो यहां से आपका कितना आएगा, pi by two to three pi by two, ठीक है। तो यहां से आपका वी एम बाई पाई, और देखो साइन आपका क्या है, थ्री पाई बाई टू पे क्या रहता है, नेगेटिव, तो three pi by two sine three pi by two पहले लिखेंगे, और माइनस का आपका क्या आ जाएगा यहां से, माइनस का आपका साइन पाई बाई टू, ठीक है। तो यहां से इसकी वैल्यू कितनी होती है, माइनस का वन, और इसकी वैल्यू क्या होती है, प्लस का वन। तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस का two V M divided by pi, ये आपकी क्या हो जाएगी, आपकी वैल्यू आ जाएगी। अब देखो यहां पे एक चीज और है, आपने जब इसको यहां से यहां तक लिया तो ये आपने क्या लिखा है, माइनस का टू वी एम बाई पाई, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं zero point six three seven V M, ठीक है। अब देखो ये माइनस का आपका है तो आपका एवरेज वैल्यू आपकी नेगेटिव में आपने लिया, तो इसीलिए हमने इसको माइनस लिख दिया। अगर हम पॉजिटिव में लेते तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाती, plus point six thirty seven V M, ठीक है। तो दोनों की आपकी क्या रहेगी, इक्वल वैल्यू आपकी आएगी। तो ये आपकी हो गई कौन सी वैल्यू, एवरेज वैल्यू। अब हम इसकी निकालते हैं कौन सी वैल्यू, rms value. तो V R M S this is equal to, यहां से आपका अंडर रूट, आरएमएस का मतलब रूट, मीन, मीन का मतलब one upon time period, zero to time period into आपका क्या हो जाएगा, सिग्नल, और जो भी आपका सिग्नल रहेगा उसका क्या करना आपको, स्क्वायर करना इंटू डी टी, ठीक है। ये आपका हो जाएगा rms value. तो देखो this is equal to under root. अब अंडर रूट के अंदर one upon time period, time period कितना है इसका, टू पाई गिवन है आपको टाइम पीरियड, ऊपर क्वेश्चन में भी गिवन है कि इसका जो टाइम पीरियड आपको लेना है टू पाई आपका लेना है। तो one upon two pi from zero to two pi, ये सिग्नल आपका क्या हो जाएगा, वी एम स्क्वायर, ठीक है, वी एम स्क्वायर और कोस थीटा है आपका, तो कोस स्क्वायर थीटा और इंटू डी थीटा। अब यहां से अंडर रूट इसको हम क्या करेंगे, V M square divided by two pi, इसको आपका ले लेंगे बाहर, और कोस स्क्वायर थीटा ये आपका क्या होता है भाई, इसको हम लिखते हैं, मैंने आपको कोसाइन के उसमें बताया था कि ये आपके कुछ यूज होंगे, तो इसको हम क्या लिखते हैं, one plus cos two theta divided by two, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। और फ्रॉम जीरो टू, ओ सॉरी, यहां पे आपका इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन यहां पे जीरो टू टू पाई और साथ में आपका क्या है, डी थीटा है, ठीक है। तो अब यहां से आपका देखो भाई, इसको क्या करेंगे हम, this is equal to cos two two theta, इसको हम अलग अलग करके लिखते हैं, V M square divided by two pi under root में, ठीक है। इसका पहले अलग से इंटीग्रेशन करेंगे, वन बाई टू यानी कि one by two into d theta from zero to two pi, और साथ में आपका क्या हो जाएगा, प्लस जीरो टू टू पाई और यहाँ पे cos two theta divided by two into d theta, ठीक है। अब देखो कोस का आपका क्या हो जाएगा, साइन हो जाएगा, कोस का आपका कितना आ जाएगा, साइन आ जाएगा इंटीग्रेशन में। और जब हम इसको सोल्व करेंगे तो साइन आपका क्या होता है, टू पाई पे भी जीरो होता है और जीरो पे भी जीरो होता है, तो यानी कि यहां से आपका इसकी जो ओवरऑल वैल्यू आएगी वो आपकी क्या आएगी, जीरो। और यहां से आपकी क्या वैल्यू आ जाएगी, V M square divided by two pi अंडर रूट में है आपका, और वन बाई टू का आपका वन बाई टू और इंटू टू पाई, तो टू पाई से टू पाई कैंसिल, और ये जब बाहर जाएगा तो आपका क्या आएगा, V M by root two. तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, चाहे आप साइनोसॉइडल सिग्नल लो या फिर कोसाइनोसॉइडल सिग्नल लो, दोनों के केस में आपकी एवरेज वैल्यू या फिर हम बात करें rms value क्या रहती है आपकी, सेम रहती हैं। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर आपसे वैसे तो आपके कई सारे क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन मैंने आपको क्या किया, इन सभी को एक ही क्वेश्चन के अंदर मिक्सअप कर दिया है और फिर आपसे क्या निकलवाने के लिए बोल रहा हूं मैं, rms value. ए पार्ट के अंदर हम इसकी आरएमएस वैल्यूज निकालेंगे। तो पहले आपका पार्ट कौन सा आता है, V it is equal to this. तो यहां पे देखो इसको हम कैसे कंपेयर करते हैं, पहले तो हम इसको करेंगे compare V it is equal to V sine omega T के साथ में, ठीक है, और साथ में आपका क्या रहता है यहां पे प्लस या माइनस आपका कोई भी फेज डिफरेंस, इसको बोलते हैं हम फेज डिफरेंस। तो क्योंकि यहां पे गिवन नहीं है तो इसका मतलब यहां पे जो फेज डिफरेंस है वो जीरो है आपका। तो देखो थ्री वन फोर यानी कि ओमेगा की वैल्यू की कितनी है पहले ऑप्शन में, थ्री वन फोर आपकी ओमेगा की वैल्यू है, और इसकी जो यूनिट होती है ये आपकी क्या होती है, radian per second. This is called angular velocity. ये मैंने आपको यहां पे भी दिया हुआ है, तो ये एंगुलर वेलोसिटी आपकी होती है। यहां से थ्री वन फोर का मतलब आपका क्या हुआ एक्चुअल में, देखो omega it is equal to क्या होता है आपका टू पाई एफ, और यहां से अब ये थ्री वन फोर कब आएगा, जब हम इसको टू इंटू पाई की वैल्यू पुट करें थ्री पॉइंट वन फोर और फ्रीक्वेंसी आपकी पुट कर दें फिफ्टी हर्ट्ज, तब आपका क्या आएगा यहां से फिफ्टी इंटू टू हंड्रेड हो जाएगा, और इसको तब हम बोलते हैं थ्री वन फोर रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। तो ये तब आता है, यानी कि यहां पे आपकी फ्रीक्वेंसी स्पेसिफाई है कितनी, फिफ्टी हर्ट्ज की। तो यहां से आपका देखो वी एम यानी कि मैक्सिमम वैल्यू कितनी है आपके सिग्नल की, टेन है आपकी, तो टेन आपका क्या हो गया मैक्सिमम वैल्यू, यानी कि वी एम की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, V M it is equal to ten है आपकी। अब यहां से what is the RMS value of sinusoidal signal, तो V R M S this is equal to आपका कितना हो जाएगा टेन डिवाइडेड बाई रूट टू। तो आपको दो तीन वैल्यू आपकी ऐसी होती हैं जो आपको याद रखनी होती है। कौन कौन सी वैल्यू, एक तो आपको रूट टू आप याद रखिए, इसकी वैल्यू कितनी होती है one point four one four, root three ये आपका कितना होता है one point seven three two, root five this is equal to two point two four. तो ये वैल्यू आप याद रखिए क्योंकि ये वैल्यू आपकी आगे भी काम आ सकती है। तो यहां से आपका क्या है टेन डिवाइडेड बाई रूट टू है आपका, तो टेन डिवाइडेड बाई रूट टू जब हम इसको सोल्व करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। फिलहाल हम इसको इतना ही रहने देते हैं, और अगर आपको बाई चांस ये सोल्व करना पड़ जाए, ठीक है, कि टेन बाई रूट टू को सोल्व करके बताइए भाई क्या आएगा आपका, तो कैसे सोल्व करेंगे इसको जरा वो देखिए। टेन डिवाइडेड बाई रूट टू, तो टेन बाई टू आपका कितना होता है, फाइव होता है। अब ये रूट टू आपकी कम वैल्यू है, यानी कि फाइव से बढ़ के वैल्यू आएगी, और कितनी वैल्यू आएगी देखो हम क्या करेंगे इसको V R M S, this is ten divided by root two की वैल्यू कितनी बताई, 1.414 मैंने आपको वैल्यू बताई है। अब इसकी जगह अगर मैं 1.5 पुट कर देता हूं तो 1.5 के अंदर आपकी कितनी वैल्यू आएगी, 1.5 का मतलब आपका हो गया 10 डिवाइडेड बाई 3 इंटू टू, यानी कि 20 बाई थ्री, और 20 बाई थ्री को हम क्या लिखते हैं, six point three three, sorry six six, three point, six point six six, इतनी आपकी वैल्यू आएगी, यानी कि इससे कम आएगी और 5 से आपकी वैल्यू ज्यादा आएगी। तो यहां से जब हम 1.4 आपका पुट करेंगे तो इसकी लगभग वैल्यू आपकी आती है 5.78 वोल्ट। तो ये आपका आंसर हो जाएगा इस पार्ट का। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट पार्ट। तो नेक्स्ट पार्ट को अब हम इस सिग्नल के साथ में कंपैरिजन करते हैं, यानी कि इसके लिए हम सिग्नल लिखेंगे I it is equal to I maximum। अब करंट है आपका तो करंट की ही मैक्सिमम वैल्यू होगी आई मैक्सिमम, और यहां पे आपका क्या है साइन 314, यानी कि आपका क्या ओमेगा टी और प्लस माइनस फाइव। अब प्लस माइनस फाइव का मतलब आपका क्या हुआ, यहाँ पे फेज डिफरेंस आपका गिवन है कितना पाई बाई फोर, और यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू कितनी 314, यानी कि ये सेम आपका वही है, और ये आपकी क्या है मैक्सिमम वैल्यू है। तो यहाँ से आपके rms value कैसे निकालेंगे, I R M S it is equal to I M by root two. तो मैक्सिमम वैल्यू I am कितनी है आपकी यहाँ पे 5 है, तो इसको लिखेंगे 5 डिवाइडेड बाई रूट टू एम्पियर। इतना आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करंट आ जाएगा, ठीक है, लगभग आपका 3 पॉइंट समथिंग आएगा। तो नेक्स्ट आपका पोर्शन देखते हैं, अब आपका VT it is equal to this. इस बार आप पे क्या है, दो सिग्नल एक साथ दे दिए हैं, तो दो सिग्नल एक साथ कैसे करेंगे इसको हम, दिस इज VRMS। देखो यहाँ पे कई बार आपकी मिस्टेक हो जाती है, एग्जामिनर बहुत ही सावधानी से ऐसे क्वेश्चन बनाता है। हम क्या करते हैं डायरेक्टली आपको पता होता है भाई 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर कर दें तो आपका कितना हो जाता है 5 का स्क्वायर आ जाता है, ठीक है। ये आपको पता है कि 3 का स्क्वायर प्लस 4 का square this is equal to 5 का स्क्वायर। तो हम कई बार क्या करते हैं इसको सीधा आपका लिखेंगे 5 आपका आंसर आएगा, जो कि आपका क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा। कैसे गलत होगा वो देखिए जरा, 3 का स्क्वायर इसको हम कैसे लिखेंगे भाई अंडर रूट 3 का स्क्वायर प्लस नेक्स्ट आपका क्या है 4 है, लेकिन यहाँ पे 4 का स्क्वायर नहीं करते, यहाँ पे हम करते हैं 4 डिवाइडेड बाई रूट टू का स्क्वायर, जो कि आपका देता है 9 प्लस 4 का स्क्वायर आपका कितना देगा, 4 का square 16 divided by 2, 9 plus 8 this is equal to under root 17 volt, ठीक है। अंडर रूट 17 का मतलब आपका क्या हो गया 4 पॉइंट समथिंग आपका आंसर आएगा, और आपने एग्जाम के अंदर क्या करेक्ट कर दिया 5, तो वहीं पे आपके मार्क्स क्या हो जाएंगे कट हो जाएंगे, और आप चले जाओगे माइनस वन पॉइंट टू फाइव, क्योंकि एक मार्क्स तो आपने अपनी तरफ से कंसीडर किया कि आपका क्वेश्चन ठीक होगा ये, और वन बाई फोर्थ आपकी क्या हो जाएगी नेगेटिव मार्किंग आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपका क्या हो जाता है यहाँ पे आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं। अगर आपकी मार्किंग वन बाई थर्ड है तो 1.33 का लॉस है आपका, और अगर आपकी मार्किंग वन बाई टू बाई थर्ड है तो 1.66 का लॉस है, याद रखिएगा आप, ठीक है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन को सावधानी से पढ़िए और सावधानी से क्वेश्चन को सोल्व कीजिए। तो यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, if peak value is thousand volt, अगर कोई भी सिग्नल है उसकी peak value आपको गिवन है। peak value का मतलब क्या हुआ, मैक्सिमम वैल्यू उसकी गिवन है। तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी गिवन है भाई आपकी, थाउजेंड वोल्ट गिवन है। उसकी rms value बताइए क्या होगी। तो इस पार्ट का आपका कैसे करेंगे भाई, फोर्थ पार्ट का, फोर्थ पार्ट का आपका मैक्सिमम वैल्यू गिवन है, तो यहां पे सीधा थाउजेंड डिवाइडेड बाई हम क्या करेंगे, रूट टू, ठीक है। कब, अगर आपका सिग्नल कौन सा होगा, साइनोसोइडल होगा या फिर कोसाइनोसोइडल होगा। तो ये आपका किसके केस में है, साइनोसोइडल के केस में है, ठीक है, या फिर ये आपका किसके केस में है, कोसाइनोसोइडल के केस में। अगर आपका सिग्नल इन दोनों में से नहीं है और आपका सिग्नल इस तरीके से है, ध्यान से देखिए, अगर आपका सिग्नल ये है, इस टाइप से आपका सिग्नल हुआ, तो इसकी जो आपकी rms value होती है ये आपकी क्या होती है, मान लीजिए कोई भी सिग्नल है आपका A T with respect to T और ये आपकी मैक्सिमम वैल्यू है A M, this is minus A M, तो इसका जो rms value आएगा A R M S this is equal to A M divided by root three. याद रखिए, अगर आपका सिग्नल ये है, ट्रायंगुलर सिग्नल है या फिर साटूथ वेवफॉर्म है, इस टाइप की आपकी rms value क्या होती है, वन बाई रूट थ्री होती है, ठीक है। इसको मैं प्रूव करके बताऊंगा आगे आने वाले लेक्चर्स के अंदर। फिलहाल के लिए आप समझ लीजिए ए आर एम एस आपका क्या होता है, A M by root three आपका होता है। तो यहां से आपकी दोनों वैल्यू हो सकती है thousand divided by root three या फिर आपका क्या हो सकता है thousand divided by root two, ठीक है। तो ये आपका हुआ नेक्स्ट का आंसर, क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफाइड नहीं है इसीलिए मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया। अब उसके बाद में नेक्स्ट आपका if omega it is equal to 440 radian per second, तो फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, ये सेम आपका ऐसे ही है। तो कैसे करेंगे इसको, देखो जरा, यहां से 440 आपका गिवन है तो बी पार्ट का आपका आंसर देखते हैं भाई, बी पार्ट के अंदर आपका क्या आएगा, ओमेगा आपको गिवन है कितना है आपका 440, ओमेगा क्या होता है 2 pi into F, this is equal to two into, अब पाई की वैल्यू यहाँ पे 22 बाई सेवन पुट करेंगे क्योंकि हमें कुछ कुछ ऐसा लग रहा है कि 22 का कहीं ना कहीं मल्टीप्लायर है 44, इस वजह से। तो यहां से इसको कैसे पुट करेंगे, 22 डिवाइडेड बाई सेवन इंटू एफ, और यहां से F it is equal to कितना हो जाएगा आपका, four forty into seven divided by twenty two into two forty four, और जब हम इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका कैंसिल टेन आ जाएगा इंटू सेवन, ये आपका कितना देगा सेवेंटी हर्ट्ज, ठीक है। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं किसी भी सिग्नल की क्या फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर आपको एक पीरियोडिक वेवफॉर्म गिवन है जो कि यहां पे रिप्रेजेंट की हुई है। अब आपको क्या निकालना है, एक तो इसकी निकालनी फ्रीक्वेंसी, एक इसकी वेव इक्वेशन, इसकी इक्वेशन क्या होगी इस वेव फॉर्म की, rms value क्या होगी, एवरेज वैल्यू क्या होगी और फॉर्म फैक्टर क्या होगा। यानी कि इसने इसमें सब कुछ पूछ लिया जो अभी तक आपने पढ़ा है। तो देखिए इसमें कैसे आपका निकालेंगे। सबसे पहले frequency of the wave form, frequency क्या होती है? सबसे पहले फ्रीक्वेंसी आपकी होती है F it is equal to one upon time period T. तो यहां पे इस वेव फॉर्म का टाइम पीरियड कितना है, इतना आपका टाइम पीरियड है, क्योंकि इसके बाद में ये आपका टाइम पीरियड हुआ, इसके बाद में ये वेवफॉर्म अपने आप को क्या करना शुरू कर देती है, रिपीट करना शुरू कर देती है। तो यहां से F it is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन टी, और ये आपका क्या होगा, one divided by time period कितना है, हंड्रेड, और ये आपका किसमें है, मिली सेकेंड्स के अंदर। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, hundred into ten is to power minus three, ठीक है। और ten is to power minus three ये आपका ऊपर जाएगा तो थाउजेंड हो जाएगा, थाउजेंड डिवाइडेड बाई हंड्रेड यानी कि आपका कितना आएगा, टेन, ठीक है। ये आपका ऊपर जाएगा टेन इज पावर थ्री और नीचे हंड्रेड है तो टेन इज पावर थ्री आपका कितना बचेगा, टेन बचेगा, और ये आपका किसमें होगा, हर्ट्ज के अंदर। तो ये आपकी आ जाएगी इसकी क्या, फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ये आपकी हो गई फ्रीक्वेंसी। अब देखो what is the wave equation, wave form की इक्वेशन क्या होगी। तो यहां से मैंने आपको बताया था कि लाइन की इक्वेशन लगाते हैं, क्या होती है आपकी लाइन की इक्वेशन, ये तो आपका फर्स्ट पार्ट का हो गया। सेकंड पार्ट के अंदर लाइन की इक्वेशन क्या लिखते हैं हम, y it is equal to m x plus c, ठीक है, और c आपका जीरो होता है अगर आपकी लाइन कहां से स्टार्ट करे, ओरिजिन से स्टार्ट करे। तो यहां पे आपकी किससे स्टार्ट कर रही है, ये ओरिजिन से स्टार्ट कर रही है, ठीक है। तो यहां से आपका सिर्फ क्या होगा, y it is equal to m into x, और m आपका क्या हो जाएगा, m it is equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1। देखो ये वाली जो पोजीशन होती है, ये वाली पोजीशन होती है, पहले हम x लिखते हैं x1 comma y1, और ये वाली जो पोजीशन होती है इसको लिखते हैं x2 comma y2। तो x2, x2 यानी कि यहां से 100 माइनस जीरो, इसको हम क्या लिखेंगे, divided by 100 into ten is to power minus three minus का जीरो, और ऊपर आपका क्या आ जाएगा टेन माइनस जीरो, ऊपर वाई वन वाई टू की वैल्यू कितनी है टेन, तो यहां से आपका टेन माइनस जीरो, ये आपका इस तरीके से हम इसको करेंगे। और जब हम इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका कितना देगा भाई, टेन इज पावर थ्री, ऊपर जाएगा ये टेन डिवाइडेड बाई हो जाएगा एक जीरो कैंसिल आउट, और यहां से आपका आएगा स्लोप कितना हंड्रेड, और पॉजिटिव स्लोप है तो प्लस रहेगा आपका, पॉजिटिव का मतलब इंक्रीजिंग स्लोप है आपका। तो यहां से स्लोप आपको पता चला कितना है हंड्रेड है, और यहां से y की जगह आपका क्या है, वोल्टेज है v, ठीक है, और x की जगह क्या है, टाइम है t। तो यहां से इसको हम कैसे लिखेंगे वेव की इक्वेशन को, v it is equal to hundred into T, ठीक है, ये आपकी हो जाएगी वेव इक्वेशन। तो ये सेकंड का आपका आंसर हो गया। अब आपको निकालनी है इसकी क्या, rms value. किसकी rms value निकालनी है, इस सिग्नल की rms value निकालनी है। कैसे निकालेंगे वो देखिए जरा।
तो यहाँ से इसको हम निकालेंगे भाई थर्ड का आपका rms value को कैसे निकाल सकते हैं, वी आर एम एस, इसकी rms value this is equal to under root time period one upon time period T, zero to time period T, और यहाँ से आपकी इक्वेशन कितनी है हंड्रेड टी, ये आपकी इक्वेशन होगी इसका स्क्वायर रूट मीन का स्क्वायर इंटू डी टी, किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ से अब देखो इसको कैसे करेंगे, पहले इसको सोल्व करेंगे, तो यहाँ से अंडर रूट टाइम पीरियड अभी कितना है one upon hundred into ten is to power minus three, और यहाँ पे भी one upon hundred into ten is power minus three. तो यहाँ से टेन इज टू पावर आपकी हो जाएगी फोर टी स्क्वायर, यानी कि टी स्क्वायर इंटू आपका क्या हो जाएगा भाई डी टी, ठीक है। ये हंड्रेड का स्क्वायर लिख दीजिए या फिर टेन थाउजेंड या फिर आपका टेन इज पावर टू और इसका square ten is to power four, तो ये आपका क्या है सेम। तो यहाँ से भाई आपका इसको जब हम सोल्व करेंगे तो आपका क्या आएगा वो देखते हैं। दिस इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखो <clears throat> टेन इज टू पावर फोर है आपका, तो यहाँ से टेन इज पावर जीरो से कैंसिल आउट और ये आपका ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आपका हो जाएगा hundred into ten is to power three, ठीक है। कैसे, क्योंकि हंड्रेड है यहाँ पे, यहाँ पे टेन इज पावर फोर है और यहाँ पे हंड्रेड है, तो एक हंड्रेड आपका कैंसिल आउट हो जाएगा और एक हंड्रेड आपका बचेगा ऊपर, और इंटू नीचे आपका टेन इज पावर माइनस थ्री, ऊपर टेन इज पावर माइनस थ्री ऊपर जाएगा टेन इज पावर प्लस थ्री हो जाएगा। टी का स्क्वायर कितना होता है भाई, टी का क्यूब डिवाइडेड बाई थ्री, और यहाँ पे जीरो से लेके hundred into ten is power minus three, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। अब हम इसको जब सोल्व करेंगे तो आपका क्या आएगा वो देखते हैं जरा। यहां से भाई आपका क्या आएगा, देखो this is equal to hundred into ten power three, और यहां पे देखो डिवाइडेड बाई थ्री। तो मैंने आपको बताया था अगर आपका सिग्नल इस तरीके से होता है तो यहाँ पे सिर्फ अगर आपका वीएम होता, यहाँ पे सिर्फ आपका आ, क्या होता टी होता, तो यहाँ पे टी का क्यूब डिवाइडेड बाई थ्री आ जाता, एक टी आपका कैंसिल आउट हो जाता। तो इस तरीके से वहां पे आपका जो सिग्नल आता वो वीएम बाई रूट थ्री इसीलिए आता है, ठीक है। अब यहां से आपका देखेंगे कैसे आपका सिग्नल आएगा, hundred into ten is to power three, hundred into ten is power three into T का क्यूब यानी कि हंड्रेड का क्यूब, हंड्रेड का cube into ten is power minus, और इसका क्यूब कितना हो जाएगा नाइन हो जाएगा, ठीक है, डिवाइडेड बाई आपका क्या है थ्री अंडर रूट में। देखो अब टेन इस पावर माइनस नाइन है, टेन इस पावर थ्री है यहाँ पे, तो ये आपके आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, टेन इस पावर माइनस सिक्स बचेगा, और यहाँ से हंड्रेड का क्यूब यानी कि आपका टेन रेज टू पावर टू का क्यूब टेन रेज टू पावर कितना हो जाएगा, स्क्वायर का क्यूब आपका टेन पावर सिक्स, और यहाँ पे सिर्फ हंड्रेड बचेगा। So this is equal to under root hundred by three यानी कि टेन डिवाइडेड बाई रूट थ्री।
ठीक है। तो ये देखो अब 10 डिवाइडेड बाई रूट थ्री आपका आया है, इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहां से इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आपकी कितनी गिवन है, 10 गिवन है। मैक्सिमम वैल्यू कितनी गिवन है, 10। तो यहां पे आपका क्या हो गया, V M by root three लिखें या फिर 10 बाई रूट थ्री लिखें, एक ही बात है आपकी। कैसे आया है इसको जरा हम इलोबरेट करके लिखते हैं। दिस इज इक्वल टू, आपको ताकि कंफ्यूजन ना हो, तो यहां से 100 इंटू हंड्रेड का क्यूब कितना हो जाएगा, टेन इज टू पावर टू का क्यूब, यानी कि ten is power two into ten is power two into ten is power two. और यहाँ पे आपका क्या टेन इज पावर थ्री है into ten is power minus six है, और नीचे सिर्फ आपका क्या है थ्री है। तो देखो ten is power two, sorry ten is power minus nine है आपका। तो यहां से आपका देखो दो चार छः और नौ, ये आपके आपस में क्या हो जाएंगे, वन दे देंगे। और हंड्रेड आपका जब अंडर रूट से बाहर आएगा तो कितना हो जाएगा, टेन डिवाइडेड बाई रूट थ्री। तो ये आपका क्या हो जाएगा, इसकी rms value आपकी आ जाएगी। तो यहां से अगर हम V M by root three लिख दें, ठीक है, या फिर आपका ten divided by root three लिख दें, इससे आपका कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहां से जो मैंने आपको लास्ट में बताया था पिछले क्वेश्चन के अंदर, उसका यहां पे आपका प्रूफ बताया मैंने आपको कैसे करते हैं V M by root three को। तो इस तरीके का अगर आपका कोई भी सिग्नल आता है तो इसकी average value, sorry RMS value क्या हो जाती है, V M by root three. अब अगले आपको निकालनी है इसकी कौन सी वैल्यू, एवरेज वैल्यू। तो एवरेज वैल्यू आपकी सीधी निकालेंगे, V average this is equal to one upon time period. Time period कितना है, hundred into ten is power minus three, zero to hundred into ten is power minus three. Signal आपका कितना है भाई, सिग्नल आपका हंड्रेड टी है, तो हंड्रेड टी इंटू डी टी, ठीक है। अब यहां से इस बार आपका क्या आएगा, one upon hundred into ten is power minus three, और हंड्रेड आपका बाहर आ जाएगा, ये आपका कैंसिल आउट। अंदर आपका क्या आएगा, टी का इंटीग्रेशन, टी का इंटीग्रेशन आपका हो जाता है टी स्क्वायर डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा टू, और जीरो से hundred into ten is to power minus three, ये आपका देगा। तो hundred into ten is power minus three करेंगे तो इसका क्या हो जाएगा, हंड्रेड का स्क्वायर यानी कि टेन का square ten is power four into ten is power minus six, ठीक है, ये आपका आएगा डिवाइडेड बाई आपका क्या है, डिवाइडेड बाई टू है आपका, और into one upon ten is power minus three. यहां से जब हम इसको सोल्व करेंगे तो आपका क्या आएगा, देखो ten is to power four into ten is power minus six, ten is power minus two बचा, हंड्रेड इंटू ये ऊपर जाएगा तो आपका कितना हो जाएगा टेन इज पावर माइनस थ्री, और ऊपर आपका आएगा तो ये आपका देगा टेन इज पावर थ्री, और यहाँ से आपका आएगा into ten is power minus two divided by two. तो दोनों को जब आपका सोल्व करेंगे तो दोनों पावर आपकी ऐड हो जाते हैं। जब एस टाइप का आपका फंक्शन आता है तो आपका कितना बचेगा दस बटे दो, यानी कि आपने कितनी वैल्यू होगी पाँच वोल्ट। और वैसे भी अगर हम इसमें देखें तो ये आपकी जो पाँच वोल्ट यहाँ पे गिवन है, ये आपकी कौन सी वैल्यू गिवन है यहाँ पे, एवरेज वैल्यू आपकी गिवन है। तो ये आपकी हो गई क्या इसकी एवरेज वैल्यू। अब सिर्फ एक ही पार्ट बचा आपका, कौन सा, फॉर्म फैक्टर निकालना। और फॉर्म फैक्टर आपका क्या होता है भाई, फॉर्म फैक्टर आपका होता है रेशियो किसका, RMS value to average value का। तो आरएमएस डिवाइडेड बाई एवरेज करेंगे तो आपका देखो क्या आएगा यहाँ पे, RMS divided by average value. तो यहाँ से भाई फॉर्म फैक्टर आपका यहाँ पे निकालते हैं, फॉर्म फैक्टर। तो आपकी rms value कितनी है, ten divided by root three, ठीक है। और एवरेज वैल्यू आपकी कितनी है यहाँ पे, टेन बाई टू। तो यहाँ से आपका टेन इंटू टू, ये आपका कैंसिल आउट हो गया, ये आपका देगा two divided by root three. और जब हम इसको सोल्व करेंगे वन पॉइंट वन फाइव आपका क्या आ जाएगा, फॉर्म फैक्टर आ जाएगा। तो ये था आपका क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन के अंदर हमने कई चीजें देखी हैं, कौन कौन सी। एक तो आपको फ्रीक्वेंसी कैसे निकालनी है सिग्नल की, तो इस तरीके से आपको मैंने बताया फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं, यहाँ पे आपका गिवन है। आपको सिग्नल कैसे निकालना है, दूसरी चीज, ठीक है, आपने ये देखा कि हर सिग्नल के केस में आपकी rms value क्या हो जाती है, डिफरेंट हो जाती है। हर एक सिग्नल, ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी सिग्नल की आपकी एवरेज वैल्यू क्या रहे, सेम रहे, ठीक है। तो आपकी एवरेज वैल्यू और rms value दोनों आपकी क्या होती रहती है, डिफरेंट होती रहती है। हमें सिर्फ याद रखना है ये तरीका, ठीक है, इस तरीके से आपका। और वो शॉर्टकट है आपका, अगर आपको साइनोसोइडल, कोसाइनोसोइडल या फिर इस टाइप का सिग्नल आपको गिवन हो तो अब आपके आने वाले जितने भी क्वेश्चन होंगे उसके अंदर हम डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं V M by root three करके, और यहां से आपका डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तो ये आपका याद हो गया होगा। अब आपका फॉर्म फैक्टर भी हर केस में आपका क्या हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है, क्योंकि अगर आपकी एवरेज वैल्यू और rms value डिफरेंट होगी तो इसका मतलब आपका क्या डिफरेंट हो जाएगा, फॉर्म फैक्टर आपका डिफरेंट हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के अंदर आपका क्या कह रहा है, peak value आपको बतानी है, यानी कि आपको बतानी है मैक्सिमम वैल्यू किसी भी अल्टरनेटिंग सिग्नल की, alternating voltage having an average value of 180 volt. तो क्योंकि यहां पे गिवन नहीं है तो हम एज्यूम करते हैं कि ये वाला जो सिग्नल होगा, ये सिग्नल आपका कौन सा है, साइनोसोइडल सिग्नल है। ये आपका क्या करेंगे, हम एज्यूम कर लेंगे। तो यहां से आपकी एवरेज वैल्यू क्या होती है, what is average value, this is equal to two V M divided, V M का मतलब V maximum divided by pi, और यहां से आपको निकालनी है मैक्सिमम वैल्यू आपकी क्या होगी। तो यहां से peak value कैसे निकालेंगे, V maximum this is equal to pi into V average divided by two. यहां से पाई की वैल्यू आपकी कितनी, three point one four into V average आपका कितना गिवन है, 180 आपका गिवन है, डिवाइडेड बाई आपका कितना हो जाएगा, 2 आपका आ जाएगा। तो जब हम इसको सोल्व करेंगे ये 90 हो जाएगा, 90 इंटू थ्री टू सेवेंटी और 1 इंटू फोर फोर्टीन इंटू नाइन, ये आपका 136, इसके अंदर ऐड कर दीजिए तो ये आपका लगभग टू एट्टी पॉइंट Three two eighty, sorry two eighty point three six volt, इतना आपका क्या होगा, आंसर आ जाएगा। लगभग आप मान लीजिए टू एट्टी वन के आसपास आपका आ जाएगा, लगभग आपका कितना होगा, टू एट्टी वन का आपका आंसर आएगा। तो अगर आपका ऑप्शन में करीबी है तो हम इसको एग्जैक्ट कैलकुलेट करना पड़ता है, और अगर आपका पास पास नहीं है तो हम इसको इंडिविजुअल भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये हुआ आपका किसके रिगार्डिंग, आपका peak value और से आपका क्या निकाल, peak value निकालनी एवरेज वैल्यू से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका देखते हैं, एक सप्लाई वोल्टेज है, एक सप्लाई वोल्टेज है और ये आपका कितना है, two thirty volt fifty hertz is fed to a residential building, write down its equation for instantaneous value. तो instantaneous value आपकी क्या होती है, देखो V T it is equal to V maximum sine omega t, इसको बोलते हैं, ये पूरी जो आपकी इक्वेशन होती है, ये पूरी इक्वेशन, इसी को आपका बोलते हैं instantaneous value, यानी कि वो वैल्यू जो आपका टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज हो रहा हो रही हो। तो यहां से आपका क्या है, ये आपका टाइम के रिस्पेक्ट में क्या हो रही है, चेंज हो रही है, ठीक है। अब यहां से आपका देखो ये जो आपकी वैल्यू होती है 230 वोल्ट, ये आपकी कौन सी वैल्यू होती है भाई, ये आपकी होती है पीक, सॉरी RMS value. हमेशा आपकी कौन सी वैल्यू होगी, ये RMS value, ठीक है। ये आपकी कौन सी वैल्यू होती है, RMS value. 50 हर्ट्ज, 50 हर्ट्ज का मतलब आपका क्या हुआ, यहां से अब आपका ओमेगा बताना चाह रहा है, दिस इज इक्वल टू, मैंने आपको बताया टू पाई एफ, यानी कि इसको हम कैसे करेंगे, two into pi, three point one four into F की वैल्यू कितनी है, 50, 50 इंटू टू, ये आपका होगा थ्री वन फोर रेडियन पर सेकेंड, यानी कि ये आपको ओमेगा बताना चाह रहा है। ओमेगा आपको कितना लेना है, थ्री वन फोर लेना है। तो इसका मतलब यहां तक तो हमें पता चल गया, मैक्सिमम वैल्यू आपको निकालनी है। तो यहां से मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालते हैं भाई, वी आर एम एस आपका क्या होता है, maximum divided by root two, और यहां से वी मैक्सिमम आपका कितना आएगा, root two into V R M S. तो यहां से आपका root two into V R M S आपका कितना, वी आर एम एस की वैल्यू कितनी आपकी टू थर्टी है आपका, तो यहां से इंटू हम कर देंगे टू थर्टी। तो इस सिग्नल को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, this is equal to two thirty root two sine omega, omega की जगह आपका कितना है थ्री वन फोर इंटू टी, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, इंस्टेंटेनियस सिग्नल। तो कई बार तो आपका सिग्नल ऐसे दिया हुआ मिलेगा, तो इस सिग्नल के अंदर आपको rms value क्या चूज करनी होती है, टू थर्टी वोल्ट आपकी rms value चूज करनी होती है। और अगर आपका ऐसे गिवन है तो इसको हम कई बार सोल्व करके भी लिख सकते हैं। तो जब हम इसको सोल्व करके लिखेंगे तो ये लगभग आपका देगा three twenty five point two six या two seven point two seven sine three one four T, ठीक है। तो हम इसको सोल्व करके भी लिख सकते हैं और अगर आपका ऐसा भी लिख सकते हैं। अब ये तो हुआ आपका सीधा सीधा। अगर उल्टा आ जाता है, अगर मान लीजिए आपका कोई भी सिग्नल ऐसे गिवन है भाई, आपका मान लीजिए करंट है आपका, this is equal to hundred रूट टू साइन तीन सौ चौदह टी माइनस थर्टी डिग्री। और आपसे पूछ लेता है कि इसकी बताइए rms value क्या होगी, तो हम rms value कैसे चूज करेंगे, मैक्सिमम वैल्यू से, हमें इससे आगे से कोई मतलब नहीं है, मैक्सिमम वैल्यू से। और यहाँ पे जो इसकी rms value कितनी है, हंड्रेड है, आपकी सीधा सीधा नजर आ रही है, क्योंकि जब हम इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे V maximum this is equal to कितना हो जाएगा आपका हंड्रेड रूट टू। और वी आर एम एस क्या होता है साइनोसॉइडल का, V maximum divided by root two, यानी कि आपका कितना आ जाएगा हंड्रेड। तो यहां से हम कई बार क्या कर लेते हैं, डायरेक्ट भी आपका सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हमें पता होना चाहिए टू थर्टी वोल्ट का कितना होता है, थ्री ट्वेंटी फाइव। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिंगल फेस की जो सप्लाई आपकी है वो टू थर्टी वोल्ट होती है, इस वजह से आपका क्या है टू थ्री ट्वेंटी फाइव आपको रिमेंबर होना चाहिए। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर आपका क्या है, एक वैल्यू गिवन है, किसकी वैल्यू गिवन है, करंट की वैल्यू गिवन है। तो आपको क्या निकालनी, what will the instantaneous value, यानी कि उस इंस्टेंट के ऊपर, यहाँ पे टाइम आपका मेंशन है, जब टाइम आपका पांच होगा और दूसरे केस में जब आपका टाइम तीन होगा, तब आपको उस इंस्टेंट पे यानी कि इस टाइम पे आपको करंट की पर्टिकुलर एक फिक्स वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। तो इसको हम कैसे करेंगे वो आपका देखते हैं। देखो पहले केस में आपका गिवन है, फर्स्ट के केस में आपका क्या गिवन है, फर्स्ट केस में करंट आपको गिवन है कि करंट है आपका twenty sine thirteen T minus twenty ampere, ठीक है। और टाइम यहाँ पे आपको गिवन है फाइव सेकेंड, फाइव मान लीजिए सेकेंड मिली सेकेंड कुछ भी हो, इसमें यहाँ पे मेंशन नहीं है तो हम इसको पुट भी नहीं करेंगे, अगर मेंशन होता तब हम लेते, तो यहाँ पे सीधा टी की वैल्यू हम पांच पुट कर देंगे। तो देखो यहाँ से आपका कैसे करेंगे, this is equal to twenty sine thirteen into five minus twenty, ठीक है। तो ये आपका कितना देगा, twenty sine thirteen into five sixty five, पैंसठ हो जाएगा, तेरह इंटू पाँच माइनस का बीस, माइनस बीस आपका यानी कि फोर्टी फाइव बचा, तो ये आपका ट्वेंटी साइन फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा। और साइन फोर्टी फाइव कितना होता है, वन बाई रूट टू होता है आपका, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई रूट टू, ठीक है। और ये आपका देगा twenty divided by root two, इसको हम डिवाइड कर लेते हैं into ten divided by root two, तो ये आपका होता है फाइव पॉइंट सेवन एट के आसपास इंटू टू, तो लगभग आपका देगा ये ट्वेल्व पॉइंट समथिंग, ठीक है, ये इलेवन पॉइंट नाइन एट के आसपास आपका इसका आंसर आ जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा इस पर्टिकुलर इंस्टेंट के ऊपर इतना आपका क्या होगा, करंट आएगा, ठीक है। हम इसको सोल्व करके भी देख सकते हैं क्योंकि वन बाई रूट टू आपका होता है one divided by root two, this is equal to seven point seven zero seven, oh sorry ये आपका देगा पॉइंट सेवन जीरो सेवन होता है, तो यहाँ से आपका Seven zero seven into ten, seven point zero seven into two, into two आपका कितना होगा? फोर्टीन, फोर्टीन पॉइंट फोर्टीन, इतना आपका क्या हो जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब ये आपका पहला क्वेश्चन हुआ। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि सेकंड पार्ट के अंदर आपका क्या कहना चाह रहा है। ये करंट आपको गिवन है, करंट आपका कितना है ten sine twenty five t minus fifteen ampere, और आपको बताना है जब टी की वैल्यू थ्री होगी तब आपका कितना करंट आएगा। तो यहां से अब देखो this is equal to ten sine twenty five into three यानी कि सेवेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन। ठीक है, तो ये आपका कितना होगा, इन दोनों का डिफरेंस सिक्सटी डिग्री, और साइन सिक्सटी कितना होता है one by two, one by two into ten यानी कि फाइव एम्पियर। तो इस इंस्टेंट पे आपकी वैल्यू क्या होगी, फाइव एम्पियर। ठीक है, इसको जरा आप चेक करके फिर आपका सोल्व करना भाई, ये आपका फोर्टीन पॉइंट फोर्टीन लगभग फोर्टीन के आसपास आएगा। ठीक है, तो यहाँ से वन बाई रूट टू की वैल्यू आप याद रखिए कितनी होती है आपकी, पॉइंट सेवन जीरो सेवन। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों हमने अभी तक rms value निकालनी सीखी, एवरेज वैल्यू निकालनी सीखी, सीखी सिग्नल की, instantaneous value आपके निकालनी देखी, आपका फॉर्म फैक्टर कैसे निकालते हैं, ये इन सब चीजों के बारे में हमने पढ़ा और इसके रिलेटेड आपने क्वेश्चन भी किए। अब हम इसमें एक क्वेश्चन लेते हैं जिसके बाद में आपका AC analysis के अंदर नेक्स्ट कंसेप्ट आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो यहां से आपका देखो इस क्वेश्चन के अंदर आपको निकालना है फेज डिफरेंस, और फेज डिफरेंस कैसे निकालते हैं आपका फेजर से, तो हम इसके बाद में आपका पढ़ेंगे फेजर। तो ये क्वेश्चन आप समझ लीजिए, उसके बाद में नेक्स्ट लेक्चर से आपका डिस्कस करने वाले हम फेजर डायग्राम के बारे में। तो यहां से आपका देखो क्या है, A one T it is equal to ten sine three one forty, पहला सिग्नल आपको गिवन है। दूसरा सिग्नल आपका क्या है, fifty sine three one forty plus thirty degree. तो यहां पे आपका देखो अगर मान लीजिए आपका कोई भी सिग्नल है A one, this is equal to A one maximum sine omega t, ठीक है, प्लस फाइव वन, ये आपका अगर पहला सिग्नल है। और दूसरा जो सिग्नल है ये आपका गिवन है A two maximum sine omega t plus phi two, ठीक है। तो इन दोनों सिग्नल के बीच में आपका जो फेज डिफरेंस होगा वो आपका क्या होगा, phi one minus phi two, इसको क्या बोलते हैं, फेज डिफरेंस, या फिर हम इसको देख सकते हैं phi two minus phi one, ठीक है। इस तरीके से भी हम बोल सकते हैं। किसके रिस्पेक्ट में आप देख रहे हो वो इंपॉर्टेंट है। अगर आप देख रहे हो भाई ए वन से आपका ए टू में कितना फेज डिफरेंस है तो phi one minus phi two, और ए टू का ए वन से कितना डिफरेंस है तो phi two minus phi one. इस तरीके से आपका देखते हैं क्या हम फेज डिफरेंस, ठीक है। अब देखो यहां पे इस क्वेश्चन के अंदर अगर हम इसको कंप्लीट लिखें तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, प्लस आपका कर सकता हूं भाई जीरो डिग्री। तो इसका मतलब इन दोनों के अंदर फेज डिफरेंस आपका कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री। कितना फेज डिफरेंस है आपका, 30 डिग्री। प्लस 30 डिग्री आपका होगा किसके केस में, अगर हम A2 को हायर मानते हैं, A2 A1 को लोअर, यानी कि अगर हम यहाँ पे इसका फेजर बनाएंगे तब आपको इसका डिफरेंस पता चलेगा कि दोनों के बीच में आपका डिफरेंस कितना है, 30 डिग्री है। अगर यहाँ पे आपका होता माइनस का तो इसको हम बोलते हैं माइनस का 30 डिग्री। मतलब अगर प्लस की जगह आपका यहाँ पे सिर्फ माइनस होता तो फेज डिफरेंस आपका कितना होता, माइनस थर्टी डिग्री। ये हम फेजर में और अच्छे से जानेंगे, फिलहाल आप बस इतना ही समझ लीजिए कि यहां पे आपका फेज डिफरेंस कितना है, 30 डिग्री है। ठीक है, ये आपका हुआ फर्स्ट पार्ट के अंदर। अब हम बात करते हैं आपका सेकंड पार्ट के अंदर कितना होगा। तो यहां से आपका देखो सिग्नल के अंदर आपका कितना गिवन है, माइनस का 30 डिग्री आपको गिवन है। यहां पे फ्रीक्वेंसी आपकी सिर्फ डबल की है, यहां पे आपका क्या डबल किया है, फ्रीक्वेंसी आपकी डबल कर दी है। तो जब फ्रीक्वेंसी डबल होती है तब हम इसके अंदर फेज डिफरेंस नहीं निकाल सकते। तो अगर यहां पे फ्रीक्वेंसी आपकी होती सेम, यानी कि अगर यहां पे आपका होता 314, ठीक है, तब हम इसमें फेज डिफरेंस बता सकते हैं, क्योंकि यहां पे जैसे ही फ्रीक्वेंसी आपकी चेंज हुई, फ्रीक्वेंसी चेंज होते ही फेज डिफरेंस आइडेंटिफाई करना आपका इंपॉसिबल हो जाता है। इस वजह से हमने यहाँ पे 628 की जगह वापस कितना लिखा है, 314 लिखा है। अब 3140 अगर आपका आता और इस तरीके से आपका होता तो यहां से आपका कितना फेज डिफरेंस होता, देखो यहां पे माइनस थर्टी डिग्री है, कितना आपका माइनस का 30 डिग्री, और यहां पे देखो माइनस फाइव वन, ये फाइव वन है आपका, तो माइनस थर्टी डिग्री, और ये आपका क्या है 60 डिग्री है, ठीक है, तो माइनस का 60 डिग्री, दोनों का आपका कितना हो जाएगा माइनस का 90 डिग्री। इस तरीके से तो आपका फेज डिफरेंस आएगा माइनस का 90 डिग्री। और अगर हम लिखते हैं भाई आपका पहले इसको, यानी कि 60 डिग्री पहले लिखते हैं, अगर फाइव टू माइनस फाइव वन देखेंगे तो पहले यहाँ पे 60 माइनस और यहाँ पे आपका क्या है माइनस का 30 डिग्री, तो ये आपका क्या देगा प्लस 90 डिग्री। तो किसको पहले लेना है किसको बाद में लेना है ये हम क्लियरली आपका डिस्कस करेंगे किसमें, फेजर डायग्राम में। तो इस लेक्चर के अंदर दोस्तों इतना ही, अब बाकी का आपका डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।